नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। हरियाणा चुनाव के नतीजे चौंकाने वाले रहे। जीत का सेहरा बांधने का इंतजार कर रही Congress बुरी तरह से हार गई और तमाम दावों को गलत साबित कर बीजेपी ने राज्य में हैट्रिक मार दी। लेकिन इस हारने का असर अब दिल्ली तक दिखाई देने लगा है। Aam Aadmi Party ने दिल्ली विधानसभा चुनाव में Congress से गठबंधन नहीं करने का फैसला किया है। Aam Aadmi Party की नेता Priyanka Kakkar ने साफ कर दिया है कि दिल्ली विधानसभा चुनाव में Aam Aadmi Party Congress से गठबंधन नहीं करेगी और अकेले ही चुनाव लड़ेगी। इन सब के बीच आप नेताओं के बयान भी मानो Rahul Gandhi को चढ़ाने के लिए दिए जा रहे हो। Arvind Kejriwal ने कहा कि चुनाव में ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना चाहिए, तो sanjay singh का कहना है कि हरियाणा में आपसे गठबंधन ना करना Congress की गलती है, गठबंधन होता तो हरियाणा में ये हालात ना होते। वहीं raghav chadda ने तो शायरी भरे अंदाज में Congress को नसीहत दी है। कहा है कि हमारी आरज़ू की फिक्र करते तो कुछ और बात होती, हमारी हसरत का ख्याल रखते तो एक अलग शाम होती। आज वो भी पछता रहा होगा मेरा साथ छोड़कर, अगर साथ साथ चलते तो कुछ और बात होती। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या kejriwal का दिल्ली में अकेले चुनाव लड़ना Congress के लिए बड़ा झटका है और आप नेता आखिर Rahul Gandhi को क्यों चढ़ाने का काम कर रहे हैं? इसी पर चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
ये बयान कैसे कैसे है, आखिर चढ़ाया जा रहा है क्या Rahul Gandhi को?
देखिए, kejriwal को समझना बड़ा मुश्किल काम होता है। Kejriwal सोचता कुछ है, बोलता कुछ है और करता कुछ है।
हम्म,
इसने क्या बयान दिलवाया कि Aam Aadmi Party अकेले चुनाव लड़ेगी दिल्ली में। अंतरात्मा हिल गई है, डर के मारे इस तरह का बयान दिलवाया जा रहा है। और मकसद क्या है? Arvind Kejriwal wants to blackmail Rahul Gandhi into an alliance. वो समझ चुका है कि भारतीय जनता पार्टी बौखलाई हुई हारी हुई बाजी को जीत में तब्दील कर चुकी है।
हम्म,
यहां तो हम डूबे हुए हैं, हमारे ऊपर भ्रष्टाचार का आरोप है, चारों तरफ से ना एमसीडी काम हो रहा है ना कुछ काम हो रहा है, चारों तरफ से हमारी पूरी साख खत्म हो गई तिहाड़ से। जब से मैं लौटा हूं लोग हमें तो सुनने तक नहीं आते, हमारी स्थिति डवाडोल है। बिना Congress के फिर सरकार हमारी नहीं बन सकेगी। तो आपने क्या किया? सुगुफा, कमजोर दिखना भी नहीं है और अपना काम भी निकाल लेना है। और वो इस बात को जानता है कि दिल्ली की जनता की तरह Congress वाले भी मूर्ख हैं, बेवकूफ हैं। मैं चारा डालूंगा, जाल बिछाऊंगा और Rahul Gandhi पप्पू जो है उसमें जाकर के फंस जाएगा, क्योंकि हर बार फंसे हो, क्योंकि हर बार फंसे हो, हर बार।
हम्म,
वो Rahul Gandhi के माइंड से खेलता है केजरीवाल। अब से कुछ समय पहले क्या हुआ था, जब लोकसभा के चुनाव थे, यही Priyanka Kakkar कि हम सातों की सातों सीटों पे अकेले लड़ेंगे। Congress पार्टी ट्रैप हो गई, गठबंधन करवा लिया सेवन जीरो। ट्रैप क्या था, केजरीवाल को भी मालूम है कि नहीं जीतेगा एक भी सीट, कोई नहीं जीत सकता, लेकिन अगर Congress पार्टी अकेले लड़ेगी तो Congress पार्टी रिवाइव कर जाएगी, जैसे कि 2019 में हुआ था कि हम लोग अलग-अलग लड़े और Congress पार्टी को लोकसभा के चुनाव में Aam Aadmi Party से ज्यादा वोट्स आ गए थे, लोगों का ध्यान नहीं जाता। तो Congress पार्टी रिवाइव कर सकती है, ये डर या खौफ, तो वो स्ट्रेटजी बनाता है और वो उस स्ट्रेटजी के पीछे जो है वो साफ-साफ होता है कि Rahul Gandhi कंफ्यूज्ड आदमी है, पप्पू है, उसको हम ट्रैप कर लेंगे, ट्रैप कर लेंगे।
हम्म।
जैसे Rahul Gandhi को ट्रैप कर लिया था कि हरियाणा में, भाई यही सबसे पहले केजरीवाल ने कहा हरियाणा में अकेले लड़ेंगे, तो ये नौबत क्यों आई कि Rahul Gandhi ने हुड्डा से कहा कि Aam Aadmi Party के साथ हाथ मिला सकते हैं। क्यों मीटिंग्स हो रही थी, क्यों? Because Kejriwal बहुत आसानी से Rahul Gandhi के दिमाग से खेल कर जाता है। जैसे पहली बार इसकी सरकार बनी, ये कहता रहा कि बच्चों की कसम खा के कह रहा हूं मैं अपनी Congress के साथ हाथ नहीं मिलाऊंगा,
हम्म।
और Rahul Gandhi ने समर्थन दे दिया। समर्थन उसने दे दिया, मुख्यमंत्री भी बन गया। और वो मुख्यमंत्री बनते कहा कि देखिए भाई हमने क-, Congress से, Rahul Gandhi से समर्थन नहीं माना, ये अपने मन से दे रहे हैं, हमें इसके समर्थन की जरूरत नहीं है। माने इतना भी कोई एहसान फरामोश हो सकता है, ये तो अजीबोगरीब कहानी। Because he is so confident he can play with Rahul Gandhi's mind. तो आप समझे ये बैकग्राउंड। आप आते हैं कि जो बयान दिलवाया गया,
हम्म।
आपने कह दिया ओवर कॉन्फिडेंट है, तो ये है तो वो है, गाली दिया एक तरफ से, दूसरी तरफ से इनविटेशन भेज दिया। आपने शायरी जो पढ़ी चड्डा की, चड्डा की जो शायरी आपने पढ़ी कि हम साथ होते तो कुछ और बात होती है ना, तो आपने इशारा किया, जैसे होता ना आंखें मार के बुलाने का, आंख से इशारा करके बुला रहे हो कि अब आ जाओ दिल्ली में साथ में मिलकर लड़ेंगे।
हम्म।
Rahul Gandhi को केजरीवाल एक ऐसी टॉफी देता है जिसमें मिठास भी है, तीखापन भी है, उसमें मिर्च भी है, सब कुछ है। और Rahul Gandhi के मुंह में जाते ही Rahul Gandhi कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये जो टॉफी है वो मीठी है कि खट्टी है कि तीखी है कि क्या है।
हम्म।
वो कंफ्यूज कर देता है और Congress पार्टी हर बार ट्रैप हो जाती है, हर बार ट्रैप हो जाती है। तो ट्रैप होती है तो इसलिए तो दिल्ली और पंजाब से खत्म हो गई Congress पार्टी। तो उसने एक नई चाल चली है। क्यों चली है? क्योंकि आपने देखा होगा कुछ दिन पहले ये आरएसएस से सवाल कर रहे थे।
हम्म।
क्यों कर रहे थे? क्यों कर रहे थे? क्योंकि हरियाणा में उसको मालूम चल गया था कि ग्राउंड लेवल पे आरएसएस काम कर रही है। किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, किसी को कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि हरियाणा में हारी हुई बाजी बीजेपी इसलिए जीती क्योंकि आरएसएस के सेल्फलेस स्वयंसेवक
हम्म।
जिन्होंने अपना काम किया और चुपचाप बिना कोई क्रेडिट लिए हुए अपने अपने घर चले गए, इन लोगों ने खून पसीना एक कर दिया। ये क्या लग रहा है, भाषण से हो आप चुनाव जीते हो, स्ट्रेटजी से और तमाम तरह के, ये सिर्फ और सिर्फ आरएसएस के स्वयं सेवकों के जो सेल्फलेसली काम करते हैं उनकी कड़ी मेहनत है कि आपने टर्न अराउंड कर दिया। और इसको ये बात मालूम था कि हरियाणा में आरएसएस वाले मैदान में उतर गए हैं, दिल्ली में नहीं उतरते हैं, दिल्ली में नहीं उतरते हैं, ये भी मैं आपको बता दूं।
हम्म।
और अगर असेंबली इलेक्शन में आरएसएस का हर संगठन एक्टिव हो गया, केजरीवाल एक एक सीट के लिए मोहताज हो जाएगा, ये भी मैं आपको बता रहा हूं। तो इसलिए वो आरएसएस से प्लीड कर रहा था। वो क्यों कहता है कि भाई हम, हम भी हिंदूवादी हैं, हम भी ये हैं, हम भी वो हैं, हम भी ये हैं,
हम्म।
हनुमान जी की पूजा करने लगता है, ये कर, उसको अब यही मालूम है कि भाई हम तो मुसलमानों को लिफाफा पहुंचा करके हम वोट ले लेंगे, झुग्गियों में शराब बंटवा करके पैसे बंटवा करके हम वोट ले लेंगे, लेकिन ये जो भारतीय जनता पार्टी के हार्डकोर वोटर्स हैं वो अगर इकट्ठा हो गए और अगर वो एक मुश्त वोट देने के लिए आ गए तब तो फिर हमारी दाल नहीं गलने वाली है। और ये काम कौन करा सकता है? वो आरएसएस करा सकता है। तो वो अपनी हार को साफ-साफ देख पा रहा है और जैसे ही उसको ये बात समझ में आ रही है कि हारेंगे तो हम जरूर, लेकिन फिर
हम्म।
Congress के साथ हाथ मिलाना जरूरी है, क्योंकि Congress वाले ने भी अभी तीन दिन पहले यह घोषणा की थी कि Rahul Gandhi delhi jodo yatra पर निकलेंगे।
जी।
Rahul Gandhi सत्तर के सत्तर कंस्टिट्यूएंसी में जाएंगे। Congress पार्टी हर बूथ के ऊपर, हर कंस्टिट्यूएंसी के ऊपर रात में रुक के अपने कार्यकर्ताओं और वहां के स्थानीय लोगों से राब्ता करेगी, झुग्गी झोपड़ियों में जाएगी। और ये जो तीन वोट बैंक जो Congress पार्टी के हाथ से गया है, मुसलमानों का, दलितों का और झुग्गी झोपड़ियों में रहने वाले लोगों का, उसको वापस खींचेगी। बीस परसेंट तीस परसेंट भी वोट यहां से चला गया Congress की साइड में, kejriwal सिंगल डिजिट में आ जाएगा, ये कैलकुलेशन कहता है।
हम्म।
तब इसको यह भी मालूम है कि Congress पार्टी तो अब आएगी, तो आपने क्या किया, तीन चार लोगों से अलग-अलग बयान दिलवा दिए। क्यों दिलवाया? क्योंकि अब बात यह करेगा हायर पॉइंट से कि अगर गठबंधन भी होगा तो सत्तर में से दस सीट से ज्यादा नहीं देंगे। Congress पार्टी पैंतीस मांगेगी, पच्चीस मांगेगी, तीस मांगेगी, गठबंधन होगा नहीं होगा क्या होगा वो अलग कहानी है, लेकिन वो अपने टर्म्स एंड कंडीशन पे Congress पार्टी को ल्योर कर रहा है इस कॉन्फिडेंस के साथ कि Rahul Gandhi पप्पू है,
हम्म।
इसको चार तरफ से घेरेंगे, तीन चार वामपंथी जो उसके सलाहकार हैं, पत्रकार हैं, उनको जाकर के एक इनपुट देंगे, वो Rahul Gandhi का ब्रेन वॉश करेंगे और ये हमारे जाल में फंस जाएगा, जैसे हर बार फंसता रहता है। दैट्स इट। क्योंकि वो वही एजेंसियां kejriwal को भी फंड करती थी ना, जिन एजेंसियों के साथ अमेरिका में जाकर के मिलते हैं Rahul Gandhi, तो अंदर से भी प्रेशर दिलवा सकता है, बाहर से भी प्रेशर दिलवा सकता है।
हम्म।
ये रिश्ता क्या कहलाता है ये समझना जरूरी है, और इसलिए इनकी बातों पे मत जाइए। kejriwal और Aam Aadmi Party के तमाम चट्टे बट्टे हैं, अगर उनकी बातों को आपने सुनना शुरू कर दिया, उस पे यकीन करना शुरू कर दिया, पांच परसेंट भी आप मूर्ख बना दिए जाओगे और आपको इसका पता भी नहीं चलेगा।
बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी।
धन्यवाद।
तो हरियाणा में Aam Aadmi Party का चुनाव बीजेपी के लिए फायदेमंद तो Congress को भारी पड़ गया, क्योंकि कई सीटें ऐसी हैं जहां Congress प्रत्याशी बीजेपी के सामने चंद वोटों से हार गए। वहीं इन सीटों पर Aam Aadmi Party ने उस मार्जिन से अधिक वोट बटोरे, यानी हरियाणा में Aam Aadmi Party Congress के लिए वोट कटवा साबित हुई। ऐसे में देखने वाली बात होगी कि क्या Congress हरियाणा का बदला दिल्ली में kejriwal से ले पाती है या नहीं। सबसे बड़ा सवाल मैं आज के लेता है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे वीडियो पर कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको हमारी खबर कैसी लगी। धन्यवाद।